हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं t.k sinha HCF LCM के कुछ और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को लेके आया हूँ। आज अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे क्योंकि इस सेक्शन से एग्ज़ाम में आपका Ssc एग्ज़ाम हो या MTS हो, GD दे रहे हो या NTPC दे रहे हो, एक क्वेश्चन रहेगा। तो आज वाले क्लास को अच्छे से देखेंगे और साथ ही साथ पेन कॉपी लेके बैठेंगे कि क्वेश्चन जब समझ में आने लगे, बनने लगे तो कमेंट भी, रिप्लाई भी पहले करेंगे। मैं आपके कमेंट को देखता हूं और लाइक भी करता हूं, ठीक है। तो देखें, पांच घंटियां एक साथ बजने लगती है, क्रमशः छः, सात, आठ, नौ, बारह सेकंड के अंतराल पर बजती है। आरंभ में एक को छोड़कर एक घंटे में कितनी बार एक साथ टोल लगाएंगे, मतलब बजेंगे, एक साथ कितनी बार बजेंगे एक घंटा में। तो मंदिर में आप घंटी देखते होंगे, बहुत सारा घंटी है। कोई घंटी कितने सेकंड पे बज रहा है, छः सेकंड पर, कोई सात सेकंड पर, मतलब हर सात सेकंड पर बज रहा है, कोई अगला हर आठ सेकंड पे बज रहा है, अगला हर नौ सेकंड पे बज रहा है, फिर बारह सेकंड के अंतराल पे बज रहा है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आर, अ, सबको अंतराल पे बज रहा है, आरंभ में एक को छोड़कर एक घंटे में, यहाँ क्या निकालना है, एक घंटे में कितनी बार एक साथ बजेगी। तो सबसे पहले हम लोग ये जान लें, एलसीएम वह समय होता है जब मंदिर की सारी घंटियां एक साथ बजे। तो जहां भी मंदिर की घंटी का क्वेश्चन, ट्रैफिक लाइट का क्वेश्चन या, अ, सर्कुलर पाथ पे दौड़ने वाला क्वेश्चन, ये सब क्वेश्चन हो तो आप क्या करेंगे, तो आप एलसीएम निकालेंगे, क्योंकि एलसीएम ही वह टाइम है जब मंदिर की सारी घंटियां एक साथ बजेगी। तो देखें, मंदिर की सारी घंटियां एक साथ, तो छः, सात, आठ, नौ, बारह का एलसीएम सब लोग अपने अपने कॉपी में निकालते रहिए, निकालना शुरू भी कर दिए होंगे। तो क्या होगा, दो से ये तीन, दो से ये सात, दो से ये चार, नौ, दो से ये छः, फिर तीन से तीन, सात, चार में नहीं लगेगा चार, तीन तिहाई नौ, तीन दूना छः। ऑर्डर कुछ भी हो सकता है, घबराएंगे नहीं। दो से अब दे देंगे, सात, दो दूनी चार, तीन, दो इकाई दो, यानी दो गुना तीन गुना दो गुना सात गुना दो गुना तीन। तो क्या होगा, तीन दूना छः दूना बारह, सत्ते चौरासी गुना छः, तो छः चौका चौबीस, छः अट्ठे अड़तालीस और दो पचास, यानी प्रत्येक पाँच सौ चार सेकंड पे मंदिर की सारी घंटियां एक साथ बजेगी। ध्यान रखना, प्रत्येक पाँच सौ चार सेकंड पे।
जो एलसीएम आया उतने सेकंड में, यानी अगली बार फिर 504 सेकंड पे, फिर अगली बार 504 सेकंड पे। क्वेश्चन वो नहीं कह रहा है, कह रहा है कि आरंभ को छोड़कर एक घंटे में कितनी बार बजेंगी। तो एक घंटा मतलब कितना होता है, एक घंटा बराबर 60 गुना 60 सेकेंड, यानी 3600 सेकेंड। तो 3600 सेकेंड में कितनी बार बजेगी, तो total number, number of toll together, toll मतलब एक साथ बजना, तो नंबर ऑफ टॉल टुगेदर क्या होगा, तो 3600 बटा 504 होगा प्लस एक स्टार्ट वाला होता है, तो 5 से 7 बार में लगाओ, दशमलव को नहीं लिया जाता है, दशमलव को नहीं लिया जाता है। कितनी बार हुआ, 7 बार, और एक बार स्टार्ट। लेकिन क्वेश्चन क्या कह रहा है कि स्टार्ट को छोड़ देना है, आरंभ में एक को छोड़कर, यानी 7 बार। अगर कुल, कुल पूछता तो 7 जोड़ एक 8 बार। ध्यान रखेंगे, कई बार एग्जाम में टोटल पूछता है तो आंसर क्या होगा, 8 बार। और स्टार्ट को छोड़कर, स्टार्ट को छोड़कर, अगर स्टार्ट को हमने छोड़ दिया तो कितनी बार, 7 बार, यानी ऑप्शन सी। अच्छे से समझेंगे, फिर से एक बार मैं दिखा रहा हूं। मंदिर की सारी घंटियां एक साथ बजे तो सबका एलसीएम निकाला 504 सेकेंड, यानी प्रत्येक 504 सेकेंड पे सारी घंटियां एक साथ बजेंगी। क्वेश्चन कर रहा है एक घंटे में कितनी बार, the number of toll together कितने समय में, in one hour, in one hour, एक घंटे में, तो एक घंटा में 3600 सेकेंड होता है, तो 3600 सेकेंड बटा 504, 7 बार में लगेगा, दशमलव को नहीं लिया जाता है, ठीक है, तो 7 बार, और स्टार्ट वाला एक बार, जब शुरू में हम बजा के जो छोड़ते हैं ना तो वो स्टार्ट वाला, तो 8 बार, लेकिन उसको नहीं लेना है तो कितना बार हुआ, 7। कोई प्रॉब्लम? अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है ये, 4 घंटियां 4 6 8 14 सेकंड के अंतराल पे बजती हैं, 12 बजते ही ये एक साथ बजने लगते हैं, तो पुनः कब एक साथ बजेगी? फिर ये एक साथ, एक साथ बजेगी मतलब एलसीएम। द माइंड में रखो, जब कभी क्वेश्चन पूछे एक साथ, तो एक साथ मतलब क्या लिख ले, एक साथ, टुगेदर, इंग्लिश में क्या रहेगा, टुगेदर, और इसका अर्थ क्या हो गया, एलसीएम।
तो चार छः आठ चौदह का एलसीएम क्या होगा? भाग दे दे, दो से लगेगा, दो तीन चार सात, फिर लग रहा है कि दो से लगेगा, एक तीन दो सात, अब नहीं लगेगा तो दो दूना चार तिया बारह दूना, या इधर से भी कर सात दूना चौदह तिया बयालीस गुना चार, चार दूना आठ, एक सौ अड़सठ सेकेंड। यानी प्रत्येक एक सौ अड़सठ सेकेंड पे मंदिर की घंटी एक साथ बजेगी। क्वेश्चन क्या कह रहा है, बारह बजे एक साथ बजा तो कितने बजे, अब टाइम पूछ रहा है। तो एक सौ अड़सठ सेकेंड को हम साठ से भाग दे दें, साठ सेकेंड से, तो कितना होगा, दो मिनट अड़तालीस सेकेंड, छः दूना बारह, दो मिनट अड़तालीस सेकेंड। यानी प्रत्येक दो मिनट अड़तालीस सेकेंड पे मंदिर की सारी घंटियां एक साथ बजेगी। अच्छे से इसको समझेंगे, दो मिनट अड़तालीस सेकेंड पे, ठीक है। तो पहला कितने बजे बजा था, बारह बजे, तो बारह बजे बजा है तो अगला कब बजेगा, दो मिनट अड़तालीस सेकेंड, यानी बारह बज के दो मिनट अड़तालीस सेकेंड, यानी आंसर ए। तो आप क्या करेंगे, ये जो सेकेंड आया एक सौ अड़सठ सेकेंड, यहाँ पे गड़बड़ाएंगे तो इसको साठ सेकेंड से भाग दे दीजिए, दो मिनट अड़ता, दो मिनट अड़तालीस सेकेंड आया। कितना सेकेंड आया, अड़तालीस सेकेंड। क्लियर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। अगला क्वेश्चन है ये। अब ट्रैफिक लाइट्स का भी क्वेश्चन, सारा ट्रैफिक, ट्रैफिक लाइट में देखते होंगे red light, yellow light, green light, और सब अगर एक साथ चेंज कर दिया तो सबका टाइमिंग अलग-अलग लगा होता है। तो कह रहा है कि फिर कब एक साथ बदलेगा, यानी पहला चौबीस सेकेंड पे, दूसरा छत्तीस सेकेंड पे, तीसरा चौवन सेकेंड पे, और सुबह दस बज के पंद्रह मिनट पर एक साथ बदलते हैं तो फिर कब, तो हम लोग क्या करेंगे, वैसे ही बनेगा चौबीस, छत्तीस और चौवन का एलसीएम। तो सबका एलसीएम क्या हो जाएगा, लग रहा है सब छः से कटेगा, किसी नंबर से अगर सब कटे ना तो जरूरी नहीं कि प्राइम से दें, आप उस नंबर से भाग दे सकते हो। छः चौका चौबीस, छः से ये छः, छः नवा चौवन। अब लग रहा है दो से, तो दो दूनी चार, दो तिहाई छः, ये नौ। फिर लग रहा है किससे, तीन से, तो ये दो, तीन इकाई तीन, तीन तिहाई नौ, तीन दूना छः गुना छः गुना छः, दो सौ सोलह सेकेंड। तो दो सौ सोलह सेकेंड को फिर आप साठ सेकेंड से भाग दे दो तो कितना हो जाएगा, तो मिनट में बदलेंगे, छः तिया अठारह, तीन मिनट और बीस छत्तीस सेकेंड।
तो पहले बजा था कितने बजे? दस बज के पंद्रह मिनट पे। तो इसमें तीन छत्तीस ऐड कर दो तो क्या हो जाएगा? दस अठारह छत्तीस, यानी ऑप्शन बी। सेम क्वेश्चन था, तो ट्रैफिक लाइट का क्वेश्चन हो या आपका मंदिर की घंटी वाला क्वेश्चन हो, एलसीएम निकालेंगे। कैसे क्वेश्चंस अलग-अलग ढंग से पूछा जाता है वो भी हम लोग देख रहे हैं। अगला क्वेश्चन है सर्कुलर पाथ का। तीन व्यक्ति एबीसी 12 किलोमीटर लंबे वृत्ताकार पथ पे दौड़ते हैं, एक ही बिंदु से और एक ही समय में क्रमशः तीन किलोमीटर प्रति घंटा, सात किलोमीटर प्रति घंटा, तेरह किलोमीटर प्रति घंटा की गति से अपनी दौड़ शुरू करते हैं। कितने समय बाद पुनः मिलेंगे? हम लोग एक चीज देखें, फ्रैक्शन का LCM and HCF of fraction. Fraction का एचसीएफ और एलसीएम कैसे निकालते हैं? फ्रैक्शन यानी तीन बटा पाँच, चार बटा सात, दो बटा नौ और छः बटा सात, इसका अगर हमको एचसीएफ और एलसीएम निकालना है कैसे निकलेगा? तो देखो एलसीएम ऑफ फ्रैक्शन ध्यान से देखना बराबर होता है न्यूमरेटर, न्यूमरेटर मतलब अंशों का, अंशों का एलसीएम डिवाइडेड बाय हरों का एचसीएफ। अगर एलसीएम पूछा तो ऊपर को अंश कहते हैं न्यूमरेटर और नीचे को डिनोमिनेटर यानी हर कहते हैं। तो क्या होगा? एलसीएम पूछा तो ऊपर एलसीएम नीचे एचसीएफ। और अगर एचसीएफ पूछा, एचसीएफ ऑफ फ्रैक्शन, तो ऊपर एचसीएफ यानी अंशों का एचसीएफ डिवाइडेड बाय हरों का एलसीएम। तो जब कभी भी फ्रैक्शन का एचसीएफ और एलसीएम लेना हो तो आप ऐसे सोच सकते हैं। क्या पहले क्या था? एलसीएम मान लो निकालना है, क्या निकालना है? एलसीएम। एलसीएम तो एलसीएम क्या होगा? ऊपर एलसीएम यानी तीन चार दो छः का एलसीएम डिवाइडेड बाय पाँच सात नौ सात का एचसीएफ।
तो ऊपर तीन चार दो छः का कितना होगा? तीन चार दो छः, किससे भाग लगेगा? तीन से, एक चार दो, तीन दूना छः, अब दो से दो दूनी चार, एक एक, तीन दूना छः दूना बारह। और एच सी एफ पाँच और सात, एच सी एफ तो देखने से एच सी एफ वो नंबर होता है जिससे सब कट जाए, तो दोनों का कॉमन फैक्टर क्या है? एक है, तो आगे निकालने की आवश्यकता नहीं है। तो क्या होगा? ये हो गया आपका एलसीएम बारह और एचसीएफ क्या हो गया? वन। तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा था? एलसीएम। एलसीएम कैसे निकलेगा? तो ऊपर बारह नीचे वन, यानी आंसर बारह। सिंपल है। अगर एलसीएम पूछे ऊपर एलसीएम निकालो नीचे एचसीएफ। और दूसरा एचसीएफ पूछ रहा था तो अंशों का एचसीएफ यानी तीन चार तीन चार दो छः का एचसीएफ डिवाइडेड बाय पाँच सात नौ सात का एलसीएम। तो ऊपर देखकर क्या लग रहा है? तीन और चार एक से कटेगा, एचसीएफ तो वह संख्या जिससे सब कटे तो एक, और नीचे पाँच सात नौ सात का एलसीएम क्या होगा? सात से भाग लगेगा, ये पाँच सात इकाई सात नौ सात इकाई सात, तो नौ पचे पैंतालीस गुना सात, सात पचे पैंतीस, सात चौका अट्ठाईस, तीन इकतीस, तीन सौ पंद्रह, एक बटा तीन सौ पंद्रह। तो ये हो गया फ्रैक्शन का एचसीएफ, फ्रैक्शन का एचसीएफ। तो जब कभी भी आपको फ्रैक्शन का एचसीएफ निकालना हो तो ऊपर एचसीएफ नीचे एलसीएम, और अगर एलसीएम पूछ रहा है तो ऊपर एलसीएम और नीचे एचसीएफ। तो ये चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे, बहुत काम आएगा। तो हम लोग यहाँ देख रहे थे तीन व्यक्ति एबीसी 12 किलोमीटर लंबे वृत्ताकार पथ पर दौड़ते हैं। मान लो ये वृत्ताकार पथ है और ये 12 किलोमीटर है। पहले वाले का स्पीड है तीन, दूसरे वाले का स्पीड है सात, तीसरे वाले का स्पीड है तेरह। तो हम लोग क्या जानते हैं, टाइम बराबर डिस्टेंस बाय स्पीड, टाइम बराबर डिस्टेंस, तो बारह बटा तीन, बारह बटा सात, बारह बटा तेरह, और इसका हम लोग क्या निकालेंगे का एलसीएम, क्योंकि एलसीएम ही वह पॉइंट है, वो टाइम है जब वो सब मिलेंगे। तो कितने समय बाद मिलेंगे, तो बारह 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 का एलसीएम बारह और नीचे एचसीएफ एक, यानी बारह घंटा पे मिलेंगे।
अभी मैंने क्या बताया, अगर फ्रैक्शन का एलसीएम निकालना है तो ऊपर एलसीएम निकाल लो, तो 12 का एलसीएम 12 और नीचे 3 और 7 किससे कटेगा, 1 से, तो बारह बटा एक यानी 12 घंटा, यानी ऑप्शन ए। क्लियर है? अच्छे से समझेंगे, दिक्कत हो पॉज करके दोबारा देखेंगे। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, ये दो सह अभाज्य संख्याओं का गुणनफल 117। सह अभाज्य मैंने बताया था, सह अभाज्य क्या होता है? सह अभाज्य का HCF एक होता है। मैंने इस, इस, इसके स्टार्टिंग में ही पढ़ाया था, HCF एक होता है। तो दो सह अभाज्य संख्याओं का गुणनफल 117 है, तो एलसीएम जो है बराबर होता है अभाज्य संख्याओं का गुणनफल, अभाज्य संख्याओं का गुणनफल। तो 117 है, तो देखने के साथ कुछ ट्रिक नहीं, अभाज्य संख्या जैसे ही हुआ तो कुछ भी कॉमन नहीं है। जैसे 3 और 4 ये को प्राइम है, इसका अगर कहेगा एलसीएम क्या होगा तो तीन चौका बारह, पाँच सात क्या हुआ, को प्राइम हुआ, इसका एलसीएम क्या होगा, पाँच सत्ते पैंतीस। तो ऐसे ही क्वेश्चन में 11 इसका 117 है और दो अभाज्य तो 13 और 9 हो सकता है, 13 नवा क्या होगा 117। तो जो इनका गुणनफल है, यहाँ भी क्या देख रहे थे, जो गुणनफल है वही एलसीएम है। और HCF यानी एलसीएम जो है अभाज्य संख्याओं का गुणनफल होता है और HCF हमेशा एक होता है। ये हमेशा के लिए याद रखेंगे, एग्जाम में टाइम सेव करेगा। HCF क्या होगा, 1 होगा और एलसीएम क्या होगा, उनका गुणनफल होगा। अगला क्वेश्चन देखें, दो धनात्मक पूर्णांक का एलसीएम बड़ी संख्या का दो गुना होता है। तो मान लो एलसीएम बड़ी संख्या का दो गुना होता है, HCF को हम लोग अगर एच माने तो बड़ी संख्या HCF से कटेगा, मान लो कितने बार में, एक्स बार में, और छोटी संख्या जब यहाँ दो दो संख्या की बात कर रहा है तो लिखेंगे अगला एच वाई। कह रहा दो धनात्मक पूर्णांक का एलसीएम बड़ी संख्या का दो गुना होता है, तो क्वेश्चन के हिसाब से एलसीएम किसका, एच एक्स और एच एक्स एच वाई का।
और ये क्या कह रहा है, बड़ी संख्या का दो गुना होता है, बड़ी संख्या दो गुना एच एक्स, और एलसीएम निकालेंगे तो कॉमन फैक्टर है एच एक्स वाई बराबर टू एच एक्स। ध्यान से देखना, कुछ कॉमन आ रहा है दोनों साइड में, H X H X cancel हो गया, तो वाई बराबर आ गया कितना, दो। फिर से देखें क्या कह रहा है कि छोटी एलसीएम जो है बड़ी संख्या का दो गुना, एलसीएम एच एक्स और एच वाई का एच एक्स वाई होगा, और ये बड़ी संख्या देखो यहाँ बड़ी संख्या एच एक्स लिखा गया है, उसका दो गुना यानी दो गुना एच एक्स, तो वाई कितना आ गया दो। अब क्या कह रहा है, छोटी संख्या और दोनों संख्या की जीसीडी का अंतर, जीसीडी मतलब HCF, जीसीडी मतलब HCF, तो छोटी संख्या मतलब एच वाई और जीसीडी मतलब एच, और दोनों का अंतर कितना है, चार है। अब बताओ क्या यहां से y का मान दो ले सकते हैं, ले लेंगे तो दो एच हो जाएगा, माइनस एच बराबर चार, तो इससे घटेगा h बराबर चार। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, छोटी संख्या बताओ, छोटी संख्या तो एच वाई है, तो छोटी संख्या जो एच वाई है यानी चार गुना वाई का मान दो, यानी आंसर क्या होगा आठ। क्वेश्चन को अच्छे से समझना, थोड़ा सा घुमा दिया है लेकिन जो कह रहा है हम वैसे करेंगे। फिर से देखते हैं, दो धनात्मक पूर्णांक का एलसीएम बड़ी संख्या का दो गुना होता है। HCF क्या है, एच, बड़ी संख्या मान लिया एच से एक्स बार में कटेगा, छोटी संख्या वाई बार में कटेगा, तो अब कह रहा है दोनों का एलसीएम यानी एच एक्स वाई बड़ी संख्या का, ये बड़ी संख्या का दो गुना है। क्लियर है, इससे y बराबर दो आया। अब फिर दूसरा लाइन कह रहा है छोटी संख्या और दोनों के जीसीडी, जीसीडी मतलब ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर मतलब HCF का अंतर यानी two H minus H four है, तो एच आ गया चार। क्वेश्चन कर रहा है छोटी संख्या बताओ, चार दूना आठ। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखें थर्टी नाइन। अच्छे से क्वेश्चन पढ़ेंगे, देखने में भले ही बड़ा लग रहा है लेकिन क्वेश्चन छोटा है। क्या कह रहा है क्वेश्चन, एक दूध विक्रेता के पास 21 लीटर गाय का दूध।
बयालीस लीटर तोंद दूध और तिरसठ लीटर डबल तोंद दूध है, तीन तरह का दूध है। यदि वह उन्हें डिब्बे में पैक करना चाहता है ताकि प्रत्येक डिब्बे में समान लीटर दूध आ सके और एक डिब्बे में कोई मतलब दो गो दूध को भी नहीं मिलाना है, तो कम से कम डिब्बों की संख्या। अच्छा, ये जब भी कम से कम कहे ना, तो कम से कम डिब्बा मतलब ज़्यादा से ज़्यादा उस डिब्बा में अटेगा। जब ज़्यादा से ज़्यादा अटेगा तभी ना वो कम से कम डिब्बों की संख्या होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा तो, तो ज़्यादा से ज़्यादा मतलब HCF निकालेंगे किसका, HCF ऑफ इक्कीस, बयालीस और तिरसठ। हम लोग क्या करेंगे, तिरसठ से बयालीस घटा लिया। मैंने बताया था सबसे आसान रास्ता है HCF निकालने का कि बड़े से छोटे घटा लो। तो क्या लग रहा है इक्कीस, तो इक्कीस से ये भी कट जाएगा, ये भी दो बार में कटेगा, ये भी तीन बार में। तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, डिब्बों की संख्या। पहला वाला डिब्बा क्या होगा, इक्कीस बटा इक्कीस। दूसरा डिब्बा क्या होगा, बयालीस लीटर दूध है, आ एक पैकेट में इक्कीस लीटर तो दो पैकेट होगा। और तीसरा तिरसठ लीटर है, एक में इक्कीस हट रहा है तो तीन होगा। तो एक जोड़ दो जोड़ तीन, यानी टोटल छह डिब्बों की आवश्यकता होगी, यानी ऑप्शन। यानी देखने से लग रहा था कि क्वेश्चन बड़ा है जबकि छोटा है। जब भी कहेगा बराबर मात्रा में कम से कम संख्या या बड़ा से बड़ा मेजरमेंट, तो हम लोग समझ जाएंगे कि क्या निकालना है, HCF। और इससे भी मैंने क्या बताया था, दो बड़े का डिफरेंस निकाल लो, जो आया देख लो, अगर उस बाकी सबसे कट रहा, उससे बाकी सब कट रहा है तो HCF होगा। क्लियर। अगला क्वेश्चन देखें चालीस। वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जिससे 110 128 को भाग देने पर दो शेष बचे। मैं बार बार आपको क्या बतला रहा हूं कि जब भी एस, एस एक तो HCF के क्वेश्चन में जो भी शेष बचे पहले घटा लो, तो प्रत्येक स्थिति में दो शेष है तो यहां से भी दो घटा लो, यहां से भी दो घटा लो, तो ये घटाएंगे तो आ जाएगा 108, ये घटाएंगे तो आएगा 126। फिर मैंने क्या बताया, HCF क्या करते हैं, बड़ा माइनस छोटा, तो 126 से 108 घटा लो, ये छः, सोलह में से आठ घटेगा आठ और ये एक अठारह। अब ऑप्शन में देखो किससे ये अठारह कटेगा, तो दिया हुआ है ऑप्शन बी अठारह। यानी सेकेंडों में, सेकेंड देख क्वेश्चन पढ़ो, सेकेंडों में जवाब देने की कोशिश करो और जितना क्वेश्चन बताया गया है उसको बार बार प्रैक्टिस करो, रिवीजन करो। तो आज के क्लास में हम लोग यहीं तक रखते हैं, फिर अगले क्लास में हम लोग अगले क्वेश्चन के साथ मिलेंगे। Thank you, good night.